Hi everyone, welcome to JR College YouTube channel. I am your friend Rahul Jaiswal. तो दोस्तों जैसे कि आप जानते हैं JR College is a part of jr tutorials YouTube channel, जिसमें हम 11th एंड 12th दोनों के साइंस एंड कॉमर्स स्ट्रीम के लेक्चर बाय लेक्चर वीडियोस इस चैनल पे अपलोड करते हैं। और ऑलरेडी जो हमारा मेन चैनल jr tutorials, उस पर भी हमने पूरा पूरा सिलेबस 6 से लेकर ट्वेल्थ स्टैंडर्ड तक अपलोड करके रखा हुआ है, तो वहां से भी आप लोग अपने स्टैंडर्ड का पढ़ाई कर सकते हो, पूरा चीज आपको अवेलेबल मिल जाएगा। लेकिन आज सबसे इंपॉर्टेंट चीजें होने वाली है, क्या होने वाली है, जो चीज का आप लोग डिमांड कर रहे थे। आपको पता है कि यार ये चीज के लिए इतने कमेंट्स आ गए, इतने कमेंट्स आ गए कि मैंने कभी सोचा भी नहीं था। तो वो चीज क्या है, वो है आप लोग का 11th स्टैंडर्ड का केमिस्ट्री का लेक्चर वीडियो। जी हाँ दोस्तों, बहुत लोग कब से कंटिन्यू कमेंट कर रहे हैं कि सर 11th Chemistry कब आएगा, ट्वेल्थ वाले भी कंटिन्यूस कमेंट कर रहे थे। तो देखो, अगर कोई बच्चा ट्वेल्थ स्टैंडर्ड का है और ये वीडियो देख रहा है तो मैं आपको एक चीज बता दूं, ट्वेल्थ स्टैंडर्ड की केमिस्ट्री भी बहुत जल्दी, यानी दो चार दिनों के अंदर, विद इन वन वीक मैं इतना एश्योरेंस दे सकता हूं कि वो स्टार्ट हो जाएगा आप लोग के लिए। 11th Chemistry स्टार्ट कर रहा हूं, मैं खुद पढ़ा रहा हूं यहाँ पे। तो आज हम पढ़ेंगे पहला ही चैप्टर जिसका नाम है दोस्तों क्या है, सम बेसिक प्रिंसिपल या फिर some basic concepts of chemistry. हम आपको सिखाएंगे कि केमिस्ट्री होता क्या है बेसिक तौर पे। जैसे कि आप जानते हैं कि आपने टेंथ स्टैंडर्ड तक आपने साइंस एंड टेक्नोलॉजी पढ़ा, टेंथ स्टैंडर्ड पास आउट कर लिया आपने, अच्छे अच्छे परसेंटेज निकाले, एडमिशन हो गया, साइंस स्ट्रीम ले लिया, अब आप आ गए हो यहां पे पढ़ने के लिए। अब सबसे इंपॉर्टेंट चीज क्या होता है, हम चीजों को सबसे पहले समझते हैं। जैसे कि आपने इसके पहले बहुत सारी चीजें पढ़ी होगी, लेकिन वो सभी चीज एक अलग दुनिया की थी। ये जो दुनिया में आप आए हो, ये जो इलेवेंथ स्टैंडर्ड में साइंस स्ट्रीम में आपने एडमिशन लिया, यहाँ पे फिजिक्स की दुनिया अलग है, यहाँ पे केमिस्ट्री की दुनिया अलग है, बहुत बड़ी दुनिया है। यहाँ पे मैथ्स की दुनिया अलग है, मैथ्स वन मैथ्स टू दोनों की दुनिया बहुत बड़ी बड़ी और अलग अलग है। बाद में आपका बायोलॉजी, तो पीसीएमबी अगर चारों कोई सब्जेक्ट लेके पढ़ रहा है, पीसीएमबी लेके पढ़ रहा है, तो उम्मीद कर रहा हूं कि आप जरूर से मेहनत करोगे, क्योंकि दिखता आसान है उतना है नहीं, ठीक है, क्योंकि इसमें मेहनत जितना हो सके करना पड़ेगा। और खासकर जो बच्चा कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स को टारगेट करता है, लाइक आगे जाके इंजीनियरिंग नीट या फिर ऐसे जेई नीट एमएसटीसीटी जैसे एग्जाम्स को टारगेट कर रहा है, तो यार अभी से उसका कॉन्सेप्ट क्लियर करना बहुत इंपॉर्टेंट है। शुरुआत करें, तो ज्यादा टाइम नहीं लेंगे। एक और चीज बताना चाहूंगा, Instagram अगर आप यूज करते हो तो जरूर से मुझे फॉलो कर सकते हो। हमारे एप्लीकेशन jr tutorials का है, जो हमारा मेन एप्लीकेशन है हमारे मेन चैनल का, तो वहां पे हम आपको नोट्स प्रोवाइड करते हैं और कई सारे और चीजें प्रोवाइड करते हैं, तो जाके जरूर से डाउनलोड करके रजिस्टर करके लॉग इन कर लेना। ये हमारा विराट बैच है इलेवेंथ स्टैंडर्ड के लिए, जैसा कि आप जानते हैं। तो पहला लेक्चर आइए शुरुआत करते हैं। सबसे पहले बात हम लोग करेंगे Introduction, क्योंकि आज के इस वीडियो के अंदर हम Introduction और कई सारे ऐसे बेसिक कॉन्सेप्ट्स के बारे में बात करने वाले हैं जो कि केमिस्ट्री के अंदर यूज होते हैं। पहला चीज अगर आपको मैं बताऊं, what do you mean by chemistry, अगर हम बात करें कि स्कोप ऑफ केमिस्ट्री क्या है, तो केमिस्ट्री एक ऐसा चीज है जो दुनिया के हर एक एस्पेक्ट ऑफ लाइफ में यूज होता है। अगर आप देखोगे, कहीं पे भी आप नजर डालो, चाहे ब्रह्मांड हो, चाहे वो धरती हो, चाहे वो खुद के अंदर हो, चाहे वो प्लांट्स हो, हर एक के अंदर आपको केमिस्ट्री बसा हुआ नजर आएगा। तो केमिस्ट्री एक ऐसा चीज है कि केमिस्ट्री के बिना दुनिया अधूरी है, लाइफ अधूरी है। कैसे? अब जैसे कि मैं एक, एक बात आपको बताता हूं। सबसे पहले दुनिया में समझ लो कोई अगर ऑर्गेनिज्म आया तो हम लोग बात करते हैं एल्गी, ठीक है, लिविंग ऑर्गेनिज्म, फाइटोप्लैंक्टन्स, एल्गी वगैरह आए, धीरे धीरे ग्रोथ हुआ, फिर धीरे धीरे ऑर्गेनिज्म डेवलप हुए, एडाप्टेशन होता गया, फिर लेम्यूर्स आए, लेम्यूर्स मतलब वो बंदर जैसे दिखने वाले जीव आए, उससे एडाप्टेशन होता गया, धीरे धीरे करके हमारे पूर्वज बने, यानी कि जो हमारे ऑस्ट्रेलोपिथेसस, रामापिथेसस, ठीक है ना, फिर होमोसेपियन, होमोसेपियन के सेपियन बने, फिर एक मॉडर्न ह्यूमन बीइंग बने, और आज देख सकते हो हम लोग कितने एडवांस है। लेकिन ये जो चेंजेस हुआ, इवोल्यूशन जिसको हम लोग बोलते हैं, थियरी ऑफ इवोल्यूशन की अगर हम बात करें, टेंथ स्टैंडर्ड में आपने पढ़ा है, इसके अंदर एक केमिस्ट्री इन्वॉल्व है। केमिस्ट्री कैसे इन्वॉल्व है? क्योंकि हर एक के अंदर हो रहा है केमिकल रिएक्शन। अगर आप देखोगे हमारे ऊपर जब एस्ट्रॉइड गिरा था, जब डायनासोर्स का जमाना, जुरासिक, जुरासिक टाइम आपको पता है ना, तो जुरासिक एज के टाइम डायनासोर्स हुआ करते थे, पेड़ पौधे हुआ करते थे, बड़े बड़े जानवर जो डायनासोर हुआ करते थे। लेकिन वो डायनासोर कैसे खत्म हो गया? आज के डेट में डायनासोर क्यों नहीं है? क्योंकि उसके ऊपर एक एस्ट्रॉइड गिरा। तो जब एस्ट्रॉइड गिरा तो इतना खतरनाक एक्सप्लोजन हुआ कि यार धरती से लेके पूरा वायुमंडल तक, एटमॉस्फेयर तक पूरा तबाही मच गया था और कई सारे केमिकल रिएक्शन हुए। आ, बोलते हैं ना हम लोग, पूरा लावा वगैरह डेवलप हुआ। तो ऐसे जो केमिकल रिएक्शन हुए एटमॉस्फेयर में भी हुए, बहुत सारे गैसेस बने, बहुत सारे और भी चीजें बने। तो ये सभी चीज मिला जुला के क्या बनाते हैं? केमिस्ट्री बनाते हैं। और यही केमिस्ट्री अगर आप देखोगे हमारे शरीर के अंदर भी, कैसे हमारे अंदर जो हम लोग खाना खाते हैं तो एक केमिकल रिएक्शन होता है जिससे हमें एनर्जी मिलती है। हम लोग कार्बन डाइऑक्साइड ऑक्सीजन अंदर लेते हैं और कार्बन डाइऑक्साइड को बाहर निकालते हैं, ये भी एक केमिकल रिएक्शन है जो हमारे अंदर एक सेल के अंदर, माइटोकॉन्ड्रिया के अंदर हो रही है, तभी सब चीजें हो पा रही है। हम लोग जो खा रहे पच रहा है खाना, खाना पचना, डाइजेशन, ये भी केमिकल रिएक्शन ही है। तो हर तरीके से अगर आप देखोगे हमारे शरीर में इवन एक हार्मोनल चेंजेस आना, जैसे मेरे अंदर, मेरे ऊपर दाढ़ी वगैरह आ गया, आप देखोगे, वैसे दाढ़ी काटे हुए बहुत दिन हो गया, टाइम नहीं मिल पाता यार दोस्त, क्या करूँ यार, बहुत समय इतना शेड्यूल बिजी चल रहा है कि सही बोलूँ तो मुझे खुद के लिए टाइम नहीं है, ठीक है। हर चीज़ हम बना रहे हैं आप लोग के लिए, कभी कभी रोना आ जाता है सोच के यार इतना मेहनत हम कर रहे हैं, लेकिन बच्चे अगर सपोर्ट करोगे आप लोग तो उस चीज़ का फल और खुशी हमें मिल जाएगी, ठीक है। चलो वो सब बातें तो होती रहेगी, लेकिन हम बात कर रहे हैं यहाँ पे मुस्टाच और दाढ़ी वगैरह, बियर्ड जिसको बोलते हैं। तो अगर आप जब छोटे होते हो, लगभग दस बारह साल के होते हो, तो वहाँ पे आपकी ना दाढ़ी ना मूछ कुछ नहीं आई होती है, लेकिन आपके अंदर क्या हो रहा है, एक हार्मोनल चेंजेस हो रहा है, आपके अंदर टेस्टोस्टेरोन रिलीज हो रहा है, कई सारे और हार्मोन्स है, मेल हार्मोन जिसको बोलते हैं, जिसके वजह से ये सब चीज़ें आती है। तो ये सब क्या है, केमिकल्स ही है। तो मतलब एक कहावत अगर बोला जाए तो दुनिया में हर चीज़ अगर आप नजर डालो, प्लांट्स को, एनिमल्स को, ह्यूमन बींग्स को, ब्रह्मांड को, हर चीज में केमिकल बसा हुआ है, केमिस्ट्री बसा हुआ है, और वही चीज हम यहाँ पे बता रहे हैं। यानी कि जो केमिस्ट्री है ये क्या है, study of physics, study of biology, study of space, study of earth, study of applied chemistry also. दुनिया में हर चीज नजर डालो, आकाश, वायुमंडल, अर्थ, स्पेस, बायोलॉजी, फिजिक्स, हर चीज में केमिस्ट्री का योगदान है। इसलिए chemistry subject is one of the most important. और इसीलिए आप नोटिस करोगे कि केमिस्ट्री सब्जेक्ट, चाहे आप इंजीनियर बनो चाहे आप मेडिकल में जाओ, ये केमिस्ट्री सब्जेक्ट दोनों में ही होता है। समझ में आ रहा है, ये चीज क्लियर हो गया। अब आगे बढ़ते हैं, नेचर ऑफ केमिस्ट्री क्या है, क्या है केमिस्ट्री का नेचर। तो केमिस्ट्री की अगर हम बात करें, केमिस्ट्री टोटल पांच हिस्सों में डिवाइडेड है। सबसे पहला हिस्सा है उसका ऑर्गेनिक, पांच ब्रांचेस है इसकी अगर मैं बात करूं तो पहला है organic chemistry. What do you mean by organic chemistry? Organic नाम से ही पता चल जाएगा, टेंथ स्टैंडर्ड में आपने पढ़ा था हाइड्रोकार्बन्स, मतलब इन शॉर्ट जिस चीज में कार्बन आता है वो होता है ऑर्गेनिक, ऑर्गेनिक कंपाउंड, ठीक है। तो जिस चीज में कार्बन है, कार्बन या फिर हाइड्रोजन जिसको बोलते हैं हाइड्रोकार्बन, हाइड्रोजन एंड कार्बन का मिक्सचर, ठीक है ना, compound, that is nothing but your organic. मतलब जैसे हम लोग ने पढ़ा था मीथेन, इथेन, प्रोपेन, ब्यूटेन, ये सब पढ़ा था, ठीक है ना, कई सारे और केमिकल्स। तो जहां पे भी केमिकल रिएक्शंस आपको दिख रहे हैं, प्रॉपर केमिकल रिएक्शंस दिख रहे हैं, हाइड्रोकार्बन्स का इन्वॉल्वमेंट दिख रहा है, ये सभी चीज को हम लोग कहेंगे ऑर्गेनिक केमिस्ट्री। क्या कहेंगे? ऑर्गेनिक केमिस्ट्री कहेंगे। समझ में आ रहा है? क्लियर है? तो उम्मीद कर रहा हूं ये चीज आपको अच्छे से क्लियर हो गया होगा। और अगर नेक्स्ट Uh, मैं बात करूं यहाँ पे जो कि है अगला है इनऑर्गेनिक कंपाउंड। तो इनऑर्गेनिक कंपाउंड मतलब क्या है? ये एक ऐसा टाइप का केमिस्ट्री है जिसमें पहली बात तो हाइड्रोकार्बन्स इन्वॉल्व नहीं होते, हाइड्रोकार्बन्स इन्वॉल्व नहीं है, इसका मतलब क्या है कि कहीं ना कहीं ये कुछ ऐसे कंपाउंड से डील कर रहा होगा जिसमें ना तो कार्बन है ना तो हाइड्रोजन है। क्या हो सकते हैं? बहुत सारे सॉल्ट्स हो सकते हैं, हाँ, जिसमें कुछ ट्रेसेस ऑफ हाइड्रोजन हो सकता है, लेकिन कुछ सॉल्ट्स हो सकते हैं, कुछ क्रिस्टल्स के फॉर्म में होते हैं। मतलब इन शॉर्ट जिसमें केमिकल रिएक्शन नहीं हो रहा है with the help of hydrocarbon, that is nothing but the inorganic compound, or we can say it as the inorganic chemistry. Next है फिजिकल। फिजिकल जैसे कि आप जानते हैं इलेक्ट्रोकेमिस्ट्री का पार्ट हो गया, रेडॉक्स रिएक्शन का पार्ट हो गया, ये सब चीजें जो होती हैं जो फिजिकली डील करता है कुछ ऐसे रिएक्शन से, थर्मोडायनेमिक्स की बात कर ले तो ये सभी चीज किसमें आ जाता है? बायो, माफ करना, फिजिकल केमिस्ट्री में आ जाता है। अगला जो है आपका बायोकेमिकल। बायोकेमिकल मतलब क्या होता है? देखो बायो, बायोलॉजी केमिकल, यानी कि बायोकेमिस्ट्री इन शॉर्ट बोल सकते हैं। तो बायोकेमिस्ट्री या फिर बायोकेमिकल की अगर मैं बात करूं तो अगर कोई लिविंग ऑर्गेनिजम्स के अंदर जो केमिस्ट्री की चीजें बात हो रही है, ह्यूमन बीइंग के अंदर, एनिमल्स के अंदर, प्लांट्स के अंदर, तो ये जो पार्ट होते हैं अंदर की चीजों की बात होती है जिसमें लाइफ होता है, उस केमिस्ट्री को हम लोग क्या बोलते हैं? बायोकेमिकल या फिर बायोकेमिस्ट्री कहा जाता है। And last but not the least analytical. Analytical यानी कि कुछ चीज का मेजरमेंट अगर हमें करना है, जैसे आप आगे जाके प्रैक्टिकल्स करोगे तो आपको एनालिटिकल केमिस्ट्री में ब्यूरेट, पिपेट, वो सबका एक्सपेरिमेंट करना पड़ेगा। शायद टेंथ में आप, आपने थोड़ा बहुत किया होगा। तो ये सभी चीज़ हम डेटा एनालाइज करते हैं कि क्या हो सकता है, ये सभी चीज़ एनालिटिकल होता है, मतलब एक तरीके से एनालिटिक्स चेक करना उस पर्टिकुलर केमिकल का या फिर केमिस्ट्री का, that is nothing but analytical chemistry. तो ये थे टोटल पांच ब्रांचेस। अब यही पांच ब्रांचेस, ये आपको हो सकता है ऐसा क्वेश्चन पूछा जाए यूनिट टेस्ट वगैरह में कि which is the five branches, तो ये पांचों ब्रांचेस के नाम याद रख लेना। लेकिन अगर हमें मोस्ट इंपॉर्टेंट चीज की मैं बात करूं तो ये पांच ब्रांचेस के अंदर ये पूरा केमिस्ट्री डिजॉल्व हुआ हुआ है। और ये आप देख रहे हो, आप ये इलेवंथ स्टैंडर्ड में पहली बार केमिस्ट्री पढ़ रहे हो, लेकिन ये केमिस्ट्री इतना ह्यूज है, इतना बड़ा है कि मतलब हमें ब्रह्मांड जितना बड़ा है, जैसे हम लोग सोचते हैं ना कि यार ये स्पेस कितना बड़ा है हमें पता नहीं है, वैसे केमिस्ट्री कितना बड़ा है पता नहीं है। मतलब इसके आगे ट्वेल्थ की पढ़ाई, उसके आगे यार इंजीनियर में लोग पढ़ते हैं, इसके आगे लोग बीएससी इन केमिस्ट्री करते हैं, एमएससी इन केमिस्ट्री करते हैं, पीएचडी करते हैं और कई सारे रिसर्च करते हैं, तब जाके केमिस्ट्री कंप्लीट होता है। मतलब आज भी देखा जाए तो देयर इज नो ऐसे साइंटिस्ट जिन्होंने केमिस्ट्री का एकदम लास्ट लिमिट तक पहुंच गए। और केमिस्ट्री एक ऐसा सब्जेक्ट है, ध्यान से पढ़ोगे, अच्छे से पढ़ोगे, बहुत मजेदार सब्जेक्ट है। कॉन्सेप्ट ज्यादा यूज होता है इसमें as compare to maths and all. Maths में भी कॉन्सेप्ट चाहिए होता है, लेकिन मैथ्स में आपको सॉल्व करना होता है तो दिमाग एंगेज होता है, यहाँ पे आपको सोचना बहुत पड़ता है, तो ये सब चीज ध्यान में रख लेना, ठीक है। नेक्स्ट अगर मैं बात करूँ यहाँ पे जो कि है matter, what do you mean by matter? तो एक चीज हमने पढ़ा हुआ है बचपन से कि matter is anything that occupy space, मतलब कोई भी ऐसा चीज जो स्पेस को घेर रहा है, that is nothing but matter. जैसे मेरे हाथ के ऊपर कुछ नहीं है, लेकिन ये मैंने एक मार्कर इसके ऊपर रख दिया, तो उतना हिस्सा उस मार्कर ने कवर कर लिया, उतना स्पेस को, उतने खाली जगह को उसने ऑक्यूपाई कर लिया, that is nothing but matter. मतलब ये क्या है, मेरे लिए मैटर है, मैं खुद क्या हूं, एक मैटर हूं। मेरा पृथ्वी क्या है, एक मैटर है स्पेस का, मेरा स्पेस क्या है, पूरे यूनिवर्स का एक मैटर है। तो ऐसे कई सारी चीजें हैं जो मैटर होता है। मैटर इज नथिंग बट जो स्पेस को ऑक्यूपाई कर रहा है, ठीक है। अब मैटर जो होता है वो दो हिस्सों में डिवाइड हो रहा है, जैसे कि आप देख पा रहे हैं, एक है प्योर सब्सटेंस, दूसरा है मिक्सचर।
प्योर सब्सटेंस दो हिस्सों में अगेन डिवाइड हो रहा है, वो है एलिमेंट्स एंड कंपाउंड्स, और एलिमेंट्स जो है वो तीन हिस्सों में डिवाइड होता है, जो कि है metals, non metals and metalloids. वही अगर मिक्सचर की बात करें, दो टाइप के मिक्सचर होते हैं, मिक्सचर होता है एक हेट्रोजीनियस और दूसरा होता है होमोजीनियस, होमोजीनियस एंड हेट्रोजीनियस। तो हम धीरे धीरे करके वन बाय वन करके ये जो पूरा हमने यहाँ पे एक फ्लो चार्ट डिस्प्ले किया हुआ है, ये बहुत इंपॉर्टेंट है आपके लिए, इसको स्क्रीनशॉट ले लो या फिर जब हम इसको नोट्स के फॉर्म में आपको हमारे एप्लीकेशन में फ्री ऑफ कॉस्ट दे देंगे तो वहां से आप देख लेना। वैसे स्क्रीनशॉट लेने की जरूरत नहीं, आपको ऐप पे नोट्स मिल जाएंगे after the completion of this chapter. Okay, तो ये जो फ्लो चार्ट है इसके अंदर जो भी टर्म्स मैंने बात की, चाहे वो प्योर सब्सटेंस हो, चाहे वो मिक्सचर हो, होमोजीनियस हो, चाहे ये जो चीजें हमने बताई है, ये सभी चीज को धीरे धीरे हम क्या करेंगे, इलाबोरेट करेंगे और थोड़ा सा डिटेल में जानने की कोशिश करेंगे। सबसे पहले अगर मैं बात करूं जो कि है प्योर सब्सटेंस। प्योर सब्सटेंस मतलब क्या होता है? कोई भी सब्सटेंस अगर प्योर है, जैसे हम लोग बोलते हैं ना देसी घी, तो देसी घी प्योर कब है? हम लोग बोलते हैं ना प्योर देसी घी, तो हम उसको प्योर क्यों बोलते हैं? प्योर इसलिए बोलते हैं क्योंकि उसमें शुद्धता बहुत ज्यादा होती है। ये एक डेफिनेशन होता है प्योर सब्सटेंस का। लेकिन इसमें सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट डेफिनेशन ये है कि अगर किसी भी पर्टिकुलर कंपाउंड के अंदर या फिर सब्सटेंस के अंदर उसका केमिकल कंपोजिशन डेफिनाइट है, डेफिनाइट का मतलब उसमें पता है कि क्या डाला हुआ है। जैसे कि मुझे पता है कि अगर मैं पांच ग्राम कार्बन डाल दूं और पांच ग्राम ऑक्सीजन डाल दूं, मान लो मैं एग्जांपल के तौर पे बोल रहा हूं, तो दोनों मिलके क्या बन जाएंगे, कार्बन डाइऑक्साइड बन जाएंगे। मान लो मैंने ऐसा, मैं प्रपोर्शन नहीं बता रहा हूं, थ्री टू फोर वाला वो रेशियो नहीं बता रहा हूं मैं, ठीक है, नॉर्मल बता रहा हूं, वन टू टू वाला भी नहीं बता रहा हूं, मैं नॉर्मल बोल रहा हूं कि समझ लो पांच ग्राम कार्बन चाहिए, पांच ग्राम ऑक्सीजन चाहिए, दोनों को मिला दूंगा तो कार्बन डाइऑक्साइड बन जाएंगे। तो मैंने पांच ही ग्राम डाला हुआ है, तो मेरा क्या बन गया, कार्बन डाइऑक्साइड बन गया। लेकिन वो जो कार्बन डाइऑक्साइड बनेगा वो क्या बनेगा, एक फिक्स डेफिनाइट प्रोपोर्शन में बना, दैट्स वाई वो सब्सटेंस क्या बनेगा, प्योर सब्सटेंस बनेगा। मतलब जितनी की जरूरत है उतना ही अगर प्रपोर्शन डाला जा रहा है, उतना ही हिस्सा अगर डाला जा रहा है, कंपोजिशन उतना ही तैयार किया जा रहा है, तो वो रहेगा प्योर सब्सटेंस। और उसकी जो प्रॉपर्टीज होती है वो सेम प्रॉपर्टीज रहती है, चेंज नहीं होती है। एग्जाम्पल के तौर पे प्योर मेटल, कोई भी मेटल है, लोहा, कोई लोहा एकदम प्योर कब है, जब उसमें किसी और तत्व का, किसी और एलिमेंट का मिलावट ना हो। प्योर लोहा, जैसे हम लोग बोलते हैं ना, कुछ लोहे, लोहा ऐसा होता है जिसमें जिंक मिलाया जाता है, जिसमें और मैग्नीशियम और बाकी चीजें मिलाई जाती है, लेकिन कुछ लोहे, मतलब जो हमें आयरन और मिलता है, जो हमें जमीन से लोहा मिलता है, वो लोहा इतना प्योर होता है, अगर हम प्योर बनाने की कोशिश करें तो वो होता है प्योर मेटल, उसमें कोई मिलावट नहीं है, ठीक है, फिक्स प्रपोर्शन में रहेगा। डिस्टिल्ड वाटर, हम पानी को डिस्टिल करते हैं डिस्टिलेशन प्रोसेस से, वो जो पानी मिलता है वो डिस्टिल्ड वाटर होता है, तो वो क्या होता है, प्योर वाटर है, उसमें और चीज को कोई भी मिलावट नहीं है, एकदम शुद्ध पानी है, that is nothing but proper pure substance. समझ में आ गया प्योर सब्सटेंस क्या होता है। वैसी बात करें मिक्सचर की, जो दूसरा वाला है प्योर सब्सटेंस समझ में आ गया। अब मिक्सचर की अगर बात करें तो मिक्सचर क्या है, तो मिक्सचर इज नथिंग बट जिसके अंदर कोई भी डेफिनाइट प्रपोर्शन नहीं होता, कोई भी कंपोजिशन नहीं होता, वो कैसे भी बहुत सारी चीजें मिलजुल के बन गया। मिक्सचर मतलब क्या है, कोई भी चीज का मिक्सचर, ठीक है, no definite proportion, no definite property, उसकी कोई प्रॉपर्टी भी नहीं होगी, कोई भी चीज मिलावटी, कोई भी चीज मिला लो, ठीक है ना। रेड चिली है, लाल मिर्च, लाल मिर्च में ईटा, जो ईटा घर बनाने के लिए ईटा यूज होता है ना, वीट, उसका पाउडर करके मिला दो, लाल मिर्ची पाउडर में ईटे का पाउडर मिला दो, पता चलेगा नहीं, ठीक है। हल्दी पाउडर में कोई कलर मिला दो येलो कलर का पता चलेगा नहीं, ठीक है। तो ये सब क्या हो जाएगा, मिक्सचर हो जाएगा। जैसे एग्जांपल के तौर पे पेंट, पेंट में कई सारे कलर्स का मिक्सचर होता है, कई सारे और कंपोनेंट्स का मिक्सचर होता है। Concrete mixture is the best example. घर बनाने के लिए कंक्रीट बड़े बड़े टैंकर्स में आते हैं, तो उसमें क्या होता है, सीमेंट होता है, पानी होता है, मिट्टी होती है, वो बड़ी बड़ी ग्रेवल्स होते हैं, मोटी वाली जो पत्थर होते हैं ना, छोटे छोटे ग्रेवल्स बोलते हैं, वो होते हैं, सैंड होता है, बालू होता है, ये सब चीज मिला के कंक्रीट मिक्सचर। तो ये क्या है, मिक्सचर है, इसमें कोई प्रपोर्शन है क्या नहीं, कितना भी डालते हैं अपने हिसाब से डाल देते हैं, हो गया। तो ये सब चीज था pure mixture, pure substance and mixture. समझ में आ गया? ओके, क्लियर। आगे बढ़ जाते हैं। नेक्स्ट, नेक्स्ट टॉपिक क्या है हमारी, जो कि है एलिमेंट्स। अब एलिमेंट्स का मतलब क्या है? एलिमेंट्स एक ऐसा चीज होता है जो कि पहली बात तो प्योर होता है, प्योर सब्सटेंस, जिसमें हम लोग ब्रोकन डाउन नहीं कर सकते इनटू द सिंपलर सब्सटेंस। मतलब कोई सब्सटेंस ऐसा है, मान लो एक लोहा है, लोहा क्या है, एक मेटल है, लेकिन मेटल से पहले वो क्या है, एक एलिमेंट है, वो एक एलिमेंट है। अब वो एलिमेंट क्यों है? क्योंकि वो एक ऐसा सब्सटेंस है जिसको हम लोग ब्रोक करने की कोशिश करें, तोड़ना नहीं बोल रहा हूं उसको, मैं केमिकल कंपोजिशन में डिसॉल्व करना बोल रहा हूं। तो अगर उसको हम लोग ब्रोकन डाउन करने की कोशिश करें तो क्या हो जाएगा, वो ब्रोकन डाउन नहीं होगा सिंपलर सब्सटेंस के अंदर। कोई भी ऑर्डिनरी केमिकल रिएक्शन, अगर हम उस चीज के ऊपर कोई भी एक ऑर्डिनरी केमिकल रिएक्शन करें वो ब्रोकन डाउन नहीं होगा, तो वो क्या है, एक एलिमेंट कहलाएगा, ठीक है। अब एलिमेंट जो होते हैं वो तीन टाइप के होते हैं, जैसे मैंने आपको ऑलरेडी बताया फ्लो चार्ट के अंदर कि यार प्योर सब्सटेंस के अंदर एक एलिमेंट होता है, दूसरा कंपाउंड होता है। तो एलिमेंट क्या है वो मैंने बता दिया कि एक ऐसा प्योर सब्सटेंस है जिसको हम लोग ब्रोकन डाउन नहीं कर सकते, केमिकल ऑर्डिनरी केमिकल रिएक्शन करेंगे। लेकिन ये जो एलिमेंट्स है ये तीन टाइप के होते हैं, तो वही हम लोग पढ़ेंगे, तीन टाइप के केमिकल, तीन टाइप के elements, metals, non metals and metalloids. इस चीज को समझ लेना क्योंकि इसके ऊपर क्वेश्चंस बहुत पूछे जाते हैं। समझ में आ रहा है? चलो बात करेंगे मेटल्स की। तो सबसे पहले मेटल्स क्या होता है, हैव लस्चर। प्रॉपर्टीज की हम बात कर रहे हैं, अलग अलग metals, non metals and metalloids की प्रॉपर्टीज क्या होता है उसके बारे में थोड़ा फोकस करेंगे। सबसे पहले अगर मैं बात करूं, मेटल्स के पास होता है लस्चर। लस्चर मतलब क्या होता है? लस्चर मतलब चमक। मतलब कोई मेटल को आप देख रहे हो उसके अंदर एक चमकता प्रॉपर्टी होता है, जैसे गोल्ड हो गया, सोना, सोना आपने देखा है, सोना एक मेटल है, लेकिन सोने को अगर आप बहुत दूर रख दो, मतलब मान लो 100 मीटर दूर रखा हुआ है, तो उसके ऊपर अगर थोड़ी लाइट पड़ रही है ना तो वो चमकेगा, और वो चमक से ही हमको पता चल जाएगा कि वहां पे कुछ तो है। तो हर मेटल्स के पास नॉर्मली देखा जाए, नॉर्मली 99% मेटल्स के पास एक चमक की प्रॉपर्टी होती है, यानी वो लस्चर करता है, शाइन करता है। दूसरा प्रॉपर्टी क्या है, good conductor of heat and electricity. कोई भी मेटल के अंदर से अगर हीट पास करो तो वो बहुत अच्छे से पास होगा। जैसे कि आपके जो बर्तन होते हैं, आपके घर में जो बर्तन खाना बनाने के लिए यूज होते हैं, वो मेनली क्या होता है, एल्यूमिनियम के बर्तन होते हैं। पहले के जमाने में कॉपर वगैरह के होते हैं, तो कॉपर, एल्यूमिनियम, ये सब क्या है, ये सब मेटल्स ही है। स्टील, स्टील एक तरीके से अलॉय है, ठीक है ना। स्टील के आजकल बहुत ज्यादा यूज हो रहे हैं, लेकिन स्टील क्या है, अलॉय है, जिसमें आयरन और बाकी चीजें मिला जुला के, मतलब आयरन, एल्यूमिनियम और भी कई सारे और चीज मिला के बनाया जाता है, ठीक है। स्टेनलेस स्टील है, ऐसे और भी बहुत सारी चीजें हैं, लेकिन बनता किससे, मेटल से बनता है। तो मतलब उसके पास क्या है, एक ऐसी प्रॉपर्टी है जिसमें से हीट बहुत अच्छे से पास हो सकता है। और दूसरा जो मैंने बात किया, इलेक्ट्रिसिटी, बिजली के वायर्स आपने जितने भी देखे हैं, चाहे वो बड़े बड़े पोल्स के ऊपर हो, वो एल्यूमिनियम के होते हैं, और आपके घर में जो वायर होते हैं वो कॉपर के होते हैं। तो कॉपर हो गया, एल्यूमिनियम के, ये सब चीज क्या है, ये एक मेटल है। और मेटल के अंदर एक अच्छी प्रॉपर्टी होती है कि जिसमें से इलेक्ट्रिक आयंस जो होते हैं, ठीक है ना, वो बहुत अच्छे से पास होते हैं। इसके लिए इलेक्ट्रिसिटी पास करने के लिए ये मेटल्स का इस्तेमाल किया जाता है, क्योंकि वो बहुत अच्छे कंडक्टर होते हैं, गुड कंडक्टर होते हैं। समझ में आ गया। तीसरी अगर चीज मैं बात करूं वो होता है डक्टिलिटी। डक्टिलिटी का मतलब क्या होता है, अगर कोई भी मेटल को लिया जाए और वो मेटल को खींचा जाए, समझ लो मेरे पास ये मेटल है, अब इसको यहां से और यहां से मैं खींच रहा हूं, खींचूंगा ना तो ये खींचता चला जाएगा, खींचता चला जाएगा और एक वायर में कन्वर्ट हो जाएगा। तो अगर कोई भी मेटल दोनों साइड से फोर्स लगने के बाद, प्रेशर लगने के बाद अगर वो वायर के रूप में कन्वर्ट हो जाता है, that property is called the ductility property. ये सब शायद आपने नाइन टेंथ में पढ़ा होगा, मैं बार बार रिपीट कर रहा हूं, ठीक है। तो डक्टिलिटी समझ में आया। तो मेटल्स के अंदर वो डक्टिलिटी की प्रॉपर्टी होती है। मेलेबिलिटी की बात करूं तो अगर कोई भी मेटल को आप हथौड़े से मार दो तो वो चपटा हो जाएगा, फाइन शीट्स में कन्वर्ट हो जाएगा, चपटा हो जाएगा। तो that is nothing but your property of malleability. Example है गोल्ड है, आयरन है, कॉपर है, एल्यूमिनियम है, ये सब कुछ प्रॉपर एग्जांपल्स है किसके, मेटल्स के। याद रहेगा ये सब चीजें। चलो दूसरी चीज की बात करेंगे जो कि है नॉन मेटल्स। क्या होता है नॉन मेटल्स? अगर हम बात करें नॉन मेटल्स से मेटल्स का उल्टा होता है। अगर हम बात करें मेटल्स के अंदर जो जो प्रॉपर्टी थी वो नॉन मेटल्स में नहीं होगी, जैसे कि उसके पास कोई भी शाइन नहीं होगा, नो लस्टर प्रॉपर्टी। कोई भी नॉन मेटल को ले लो, जैसे कार्बन, कार्बन मतलब कोयले का टुकड़ा ले लो, कोयले, कोयले का टुकड़ा क्या चमकेगा क्या नहीं चमकेगा, तो वो उसके अंदर कोई भी चमक नहीं होती, ठीक है ना, एक्सेप्ट द डायमंड। कार्बन से ही जो चीजें हैं आफ्टर लाइक बहुत सारे ईयर्स के बाद और उसमें कई सारे केमिकल रिएक्शन चेंजेस होने के बाद कार्बन ही बन जाता है आपका, मतलब कोयला ही बन जाता है आपका क्या, डायमंड। लेकिन डायमंड कोई ना मेटल है नॉन मेटल है, कुछ नहीं है, वो एक एलोट्रोप है कार्बन का, ठीक है। वो सब चीजें हमने नाइन्थ में पढ़ी हुई है, आपको याद होगा, ठीक है। नेक्स्ट है नॉन मेटल ब्रिटल होते हैं। ब्रिटल मतलब जैसे मैंने बोला कि अगर इसको हथौड़े से मार दो नॉन मेटल को टूट जाएगा, बिखर जाएगा, लेकिन मेटल्स था क्या वैसा नहीं, मेटल चपटा हो जाएगा लेकिन टूटेगा नहीं, तो ये ब्रिटल होता है, नॉन मेटल ब्रिटल्स होते हैं। बैड कंडक्टर है, इसमें से हीट पास कर लो, इसमें से इलेक्ट्रिसिटी पास कर लो, पास नहीं होगा। समझ में आ रहा है? जैसे कोई भी नॉन मेटल ले लो, कार्बन ले लो, कार्बन में आप बिजली को लगा दो तो अदर वो साइड में आपको करंट नहीं लगेगा, ठीक है। एग्जाम्पल कार्बन है, नाइट्रोजन है और कोई कई सारे और ऐसे एलिमेंट्स है जो नॉन मेटल्स होते हैं, ठीक है। तीसरा चीज बात करेंगे जो कि है मेटलॉइड्स। अब मेटलॉइड्स क्या होता है, ये बहुत इंपॉर्टेंट चीज है। मेटलॉइड्स की अगर हम बात करें, ये एक ऐसे एलिमेंट्स होते हैं जिसके अंदर कहीं ना कहीं दोनों तरफ की प्रॉपर्टीज होती है, मतलब having the properties of both metals and non metals, मतलब एक तरीके से इंटरमीडिएट का काम करते हैं। कहीं ना कहीं कुछ छोटी मोटी प्रॉपर्टीज मेटल्स की भी दिख रही होगी, कुछ छोटी मोटी प्रॉपर्टीज नॉन मेटल की दिख रही होगी, मतलब ये एक ऐसे बीच वाले चीज हैं जो कहीं ना कहीं मेटल्स भी दिखते हैं, नॉन मेटल्स भी दिखते हैं, लेकिन ये अलग होते हैं, ये होते हैं मेटलॉइड्स, ठीक है। तो हैविंग द बोथ प्रॉपर्टीज यानी इंटरमीडिएट प्रॉपर्टीज होती है, सेमी मेटल्स कहा जाता है इनको। Metalloids are also known as the semi metals, ठीक है। एग्जांपल सिलिकॉन हो गया, जर्मेनियम हो गया, आर्सेनिक हो गया, ये सब नाम आपने सुना होगा, कई सारे जगह पे इसका मेटलॉइड्स का इस्तेमाल होता है, खासकर इलेक्ट्रॉनिक्स आइटम में आप देखोगे तो ये कई सारे चीजें का इस्तेमाल किया जाता है, ठीक है ना, जो मेटलॉइड्स का इस्तेमाल जो है वो किया जाता है। समझ में आ रहा है, क्लियर है, ओके। तो ये था हमारा किसका पार्ट, एलिमेंट्स का पार्ट। तो उम्मीद करता हूं what do mean by elements और उसके तीन क्या क्या चीजें हैं वो मैंने आपको एक्सप्लेन कर दिया है। अब हम चलते हैं नेक्स्ट टॉपिक के ऊपर। नेक्स्ट टॉपिक क्या है हमारा, जो कि है कंपाउंड्स। एलिमेंट्स देख लिया, अब कंपाउंड्स देखते हैं। तो कंपाउंड्स क्या है?
Compounds are nothing but are the combinations of two और थ्री एलिमेंट्स। मतलब कभी भी अगर कोई एक दो दो तीन एलिमेंट्स को मिला के हम लोग एक नया चीज बना देंगे, वो बनता है हमारा कंपाउंड। क्या बनता है? कंपाउंड बनता है। लेकिन वो जो मिला रहे हैं हम लोग, वो एक फिक्स प्रपोर्शन में मिला रहे हैं। ये वर्ड ध्यान में रखना, किसमें मिला रहे हैं? फिक्स प्रपोर्शन। कि यार पांच ग्राम अगर कार्बन डालना है तो पांच ग्राम ऑक्सीजन डालना है, तो फिक्स प्रपोर्शन में अगर मिलेगा तो वो क्या कहलाएगा? वो एक प्रॉपर कंपाउंड कहलाएगा। ऐसा नहीं है कि कुछ भी कहीं से भी लाओ, कितना भी ग्राम लाओ, कितना भी चीज मिला दो, तो वो एक्चुअल में क्या कहलाता है? मिक्सचर। जब हम लोग कोई भी डेफिनाइट प्रपोर्शन नहीं लेते, कोई भी फिक्स प्रपोर्शन नहीं लेते, तो वो मिक्सचर कहलाता है। लेकिन अगर प्रॉपर हम लोग दो या तीन एलिमेंट्स को कंबाइन कर रहे हैं with the proper fix proportion, proper fix composition, तो उस चीज को हम लोग क्या कहते हैं? उसको हम लोग कहते हैं कंपाउंड। एग्जांपल्स आप जानते ही हो, कई सारे एग्जांपल्स मैंने एक्सप्लेन किया हुआ है, जैसे सोडियम हाइड्रोक्साइड, पोटेशियम हाइड्रोक्साइड। एक बेस्ट एग्जांपल है आपका सोडियम क्लोराइड। ठीक है, मैंने क्या ले लिया? सोडियम ले लिया और साथ में मैंने क्लोरीन ले लिया। अब सोडियम और क्लोरीन मिलके क्या बन जाएंगे दोस्तों? NaCl बन जाएंगे। ठीक है, तो वो क्या होता है? वो आपका नमक होता है। समझ में आ रहा है? क्लियर है? तो नमक एक ऐसा चीज है जो क्या होता है, एक तरीके से आपका आयोनिक कंपाउंड होता है। NaCl is nothing but ionic compound. तो ये आप लोग के लिए बहुत आ, काम का चीज है जो हमें डेली डेली लाइफ में यूज करते हैं। लेकिन वो है क्या? आयोनिक कंपाउंड है तो एक कंपाउंड। तो ये सब चीज जो मैंने एग्जांपल्स के तौर पे बात की, ये क्या है? ये आपका कंपाउंड है। समझ में आ रहा है कंपाउंड क्या है? ठीक है, अब हम बात करेंगे मिक्सचर्स की। तो मिक्सचर क्या है? मिक्सचर की अगर हम बात करें तो ये क्या है? Are the combination of two और three substances in no fix proportion. जैसे मैंने अभी अभी आपको बताया कि कंपाउंड क्या था कि यार उसमें दो या तीन एलिमेंट्स कंबाइन होते हैं, तीन या चार एलिमेंट्स कंबाइन होते हैं, लेकिन वो कॉम्बिनेशन के लिए उनका जो प्रपोर्शन लगेगा वो फिक्स प्रपोर्शन लगेगा। ये आपको मैंने ऑलरेडी बताया था। लेकिन यहां पे क्या होता है, मिक्सचर में क्या होता है कि यार उसमें हो सकता है दो से तीन सब्सटेंस हो, तीन से चार सब्सटेंस भी हो, लेकिन इसमें कोई भी डेफिनाइट फिक्स प्रपोर्शन नहीं होता है। तो अगर कभी भी दो या तीन सब्सटेंस, तीन से चार सब्सटेंस कंबाइन होते हैं, एक नया चीज बनाते हैं और कोई भी उसका फिक्स प्रपोर्शन नहीं होता, तो वो रहेगा मिक्सचर। एग्जाम्पल के तौर पर अगर हम बात करें भेल, भेल खाते हो आप, भेल खाया होगा सभी ने, ठीक है ना, जो चाइनीज भेल ले लो या फिर नॉर्मल भेल होता है, तो उसमें आप देखोगे तो कई सारी चीज का मिक्सचर होता है। अगर हम चाइनीज भेल की बात करें जो आजकल बहुत ज्यादा चलता है, लोग पसंद करते हैं, मैं खुद कभी कभी खा लेता हूँ। तो चाइनीज भेल मतलब क्या होता है, जो छोटे छोटे सेव के टुकड़े होते हैं, ठीक है ना, चाइनीज के जो नूडल्स के जो टुकड़े होते हैं फ्राई किए हुए, उसमें सेजवान डाला जाता है, उसमें पत्ता गोभी डाला जाता है, नमक डाला जाता है और भी बहुत सारी चीजें डाली जाती है और उसको मिक्स किया जाता है। तो उसमें आप देखोगे तो उसमें जो पत्ता गोभी डाला गया है या फिर उतना सेजवान डाला गया है या फिर कोई और चीज भी डाला गया है, तो उसका कोई भी एक डेफिनेट प्रपोर्शन है कि नहीं कि यार मेजर करके डालना है, पांच ग्राम डालना है, ऐसा डालना है क्या, ऐसा नहीं, तो उसको अपने हिसाब से डालते हैं। तो कोई भी definite fixture proportion, fix proportion नहीं है, तो उसको क्या कहेंगे हम लोग, वो रहेगा आपका मिक्सचर। तो उसको जो भी भेल हो गया या फिर और भी ऐसे कई सारी चीजें, दूध हो गया, दूध के अंदर कभी कभी पानी लोग मिलाते हैं, पाउडर मिलाते हैं और भी कई सारी चीजें, वो भी एक तरीके के मिक्सचर हो जाएगा। तो समझ में आ गया। अभी जो मिक्सचर होते हैं वो दो टाइप के होते हैं। कौन से दो टाइप के होते हैं, इसको समझना बहुत इंपॉर्टेंट है, क्वेश्चन पूछा जाता है। तो what are the two types of mixture? एक होता है होमोजीनियस मिक्सचर, दूसरा होता है हेट्रोजीनियस मिक्सचर। होमोजीनियस मिक्सचर मतलब क्या होता है, तो जो सॉल्वेंट होता है जिसके अंदर डिसॉल्व होने वाला है जो भी चीज, एक होता है सॉल्वेंट, दूसरा होता है सॉल्यूट, ये आपको पता है कि नहीं। जैसे समझ लो एक एक ग्लास है, एक ग्लास में आपने पानी डाला और पानी के अंदर आपने एक चम्मच शक्कर डाल दिया, ठीक है। तो आपने जब ग्लास में पानी लिया वो आपके लिए क्या है, सॉल्वेंट है, जिसके अंदर चीजें डाला जा रही है वो सॉल्वेंट है, और जो चीज डाला जा रहा है ऊपर से, जैसे मैंने एक चम्मच शक्कर डाल दिया उसके अंदर, तो वो क्या हो गया, सॉल्यूट हो गया। तो अगर कोई सॉल्वेंट है और सॉल्यूट दोनों प्रॉपर तरीके से मिक्स हो गए, डिसॉल्व हो गए, अच्छे से मिक्स हो गए, यूनिफॉर्मली मिक्स हो गए, तो उस सॉल्यूशन को हम लोग क्या कहेंगे, होमोजीनियस मिक्सचर। जैसे एग्जांपल मैंने दिया अभी अभी कि आप क्या करो, एक गिलास पानी ले लो, उसमें एक चम्मच शक्कर डाल दो, उसको घोल दो, तो शक्कर जो है पूरा डिसॉल्व हो जाएगा, मतलब वो क्या हो गया, यूनिफॉर्मली मिक्स हो गया पूरा, तो वो मिक्सचर है। लेकिन वो मिक्सचर क्या कहलाएगा, होमोजीनियस मिक्सचर। वो मिक्सचर है, लेकिन आपको पता चलेगा क्या कि उसके अंदर चीजें मिक्स की गई है, नहीं पता चलेगा, तो वो एक होमोजीनियस मिक्सचर है। लेकिन अगर वही चीज मैं बात करूं हेटेरोजेनियस मिक्सचर की, तो इसमें क्या होता है कि जो भी सॉल्वेंट होता है उसके अंदर अगर सॉल्यूट डाला जाता है तो वो यूनिफॉर्मली मिक्स नहीं होता है, नॉट यूनिफॉर्मली मिक्स। एग्जाम्पल के तौर पे कई सारी चीजें, जैसे ऑयल ले लो, एक ग्लास ऑयल ले लो, उसके अंदर शक्कर डाल दो और मिक्स करो, मिक्स होगा क्या, नहीं होगा, शक्कर शक्कर रह जाएगा, ऑयल ऑयल रह जाएगा। ऑयल है उसके ऊपर पानी डाल दो, ऑयल अलग हो जाएगा, पानी अलग हो जाएगा, मिक्स नहीं होगा। तो ये जो मिक्सचर्स कहलाएंगे ये हेट्रोजेनियस, हेट्रो नाम से पता चल जाता है, हेट्रो मतलब होता है डिफरेंट, ठीक है, होमो मतलब होता है सेम, तो होमोजेनियस मिक्सचर मतलब सेम हो गए, मिक्स हो गए, सेम बन गए, फिक्स प्रोपोर्शन हो गए। लेकिन ये मिक्स होके फिक्स प्रोपोर्शन है, मतलब सेम नहीं बन पाएंगे, इसके लिए हेट्रोजेनियस मिक्सचर नाम है। उम्मीद कर रहा हूं ये चीज आपको समझ में आ गया होगा। क्लियर समझ में आ गया। आगे बढ़ जाते हैं हमारे आज के आखिरी टॉपिक की तरफ, जो कि है states of matter. States of matter ये आपने बहुत पहले नौवीं दसवीं में पढ़ा होगा। What do you mean by states of matter? There are three states of matter जो हम पढ़ते हैं बेसिक तौर पे। एक होता है सॉलिड, दूसरा होता है लिक्विड, तीसरा होता है gas. Solid, liquid and gas. अगर हम इसकी बात करें सॉलिड, लिक्विड एंड गैस की, तो जो सॉलिड होता है ऐसा प्रोडक्ट होता है जिसमें कठोरता होती है, यानी ठोस होता है वो। जैसे कोई भी हम लोग बात करें, जैसे ये सॉलिड है, ठीक है, ये क्या है, सॉलिड है। अब इसके अंदर एक प्रॉपर्टी होती है जिसको हम लोग बोलते हैं intermolecular forces of attraction. तो कभी भी कोई सॉलिड अगर है, समझ लो ये सॉलिड का टुकड़ा है, तो उसके अंदर जो भी इसके अंदर पार्टिकल्स प्रेजेंट रहेंगे ये एक दूसरे से बहुत ज्यादा चिपक के रहेंगे, बहुत ज्यादा इसके अंदर क्या रहेंगे, वो चीज चिपक के रहेंगे। तो इसका मतलब क्या है, ये जो पार्टिकल्स है मैंने बोला कि बहुत सारे क्लोजली अटैच है, तो इसमें एक प्रॉपर्टी होती है जिसको हम लोग बोलते हैं इंटरमॉलिक्यूलर फोर्सेस ऑफ अट्रैक्शन। क्या होता है, इंटरमॉलिक्यूलर फोर्सेस ऑफ अट्रैक्शन। तो इंटरमॉलिक्यूलर फोर्सेस ऑफ अट्रैक्शन की अगर मैं बात करूं तो ये जो सॉलिड होता है ना, इसमें बहुत ज्यादा क्या होता है, स्ट्रॉन्ग होता है, बहुत ज्यादा strong intermolecular forces of attraction होता है। वही अगर मैं बात करूं लिक्विड की, तो लिक्विड में जो स्पेस आप देखोगे, मतलब जो पार्टिकल्स है उसके इसमें क्या रहेगा, थोड़ा थोड़ा स्पेस प्रेजेंट रहेगा, मतलब कहीं ना कहीं जो इंटरमॉलिक्यूलर फोर्सेस ऑफ अट्रैक्शन, जो पार्टिकल्स के बीच में जो फोर्स ऑफ अट्रैक्शन जो है, एक दूसरे को पकड़ने की एबिलिटी जो है, वो लिक्विड में क्या होता है, वो होता है मॉडरेटली स्ट्रॉन्ग, मतलब थोड़ा सा कमजोर होता है, मॉडरेटली स्ट्रॉन्ग मतलब सॉलिड से थोड़ा सा कमजोर होगा। लेकिन तीसरा चीज जो है वो गैस। गैस में अगर आप देखोगे तो गैस के अगर हम कुछ पार्टिकल्स ले ले तो उसमें जो पार्टिकल्स रहेंगे वो आपको बहुत दूर दूर नजर आएंगे। मतलब अगर समझ लो ये मेरा रूम है जिसमें मैं शूट कर रहा हूं, वीडियोस बना रहा हूं, तो यहाँ पे भी गैस प्रेजेंट है, ऑक्सीजन प्रेजेंट होगा और भी शायद और भी गैसेस प्रेजेंट होंगे। तो वो जो गैसेस होंगे वो कहीं ना कहीं रूम के कोने कोने में होंगे, ऐसे चिपक के नहीं होंगे। क्यों? क्योंकि उसका जो इंटरमोलिकुलर फोर्सेस ऑफ अट्रैक्शन होता है वो काफी ज्यादा क्या होता है दोस्तों, वीक होता है। ये सब चीजें आपको ध्यान में रखनी है।
ठीक है, समझ में आया? तो solid liquid gas it is a state of matter. और भी होते हैं, जैसे वैक्यूम भी एक स्टेट ऑफ मैटर है, लेकिन उसको हम लोग अभी फिलहाल कंसीडर नहीं करेंगे। और आने वाले लेक्चर में, ये तो हो गया आज का हमारा पहला लेक्चर, लेकिन आने वाले लेक्चर में, लेक्चर नंबर टू में हम बात करेंगे और भी कई सारी चीजों के बारे में, मेजरमेंट यूनिट्स के बारे में, और भी कई सारे और चीजें जो इस चैप्टर में पढ़ना है। लेकिन आप लोग बने रहना प्यार से हमारे साथ इस पूरे पूरे जर्नी में। ये पूरे साल का जर्नी है, कोई आधा एक महीना दस दिन का जर्नी नहीं है, पूरे साल भर आपको हमने पढ़ाना है, बहुत मेहनत करना है और ऑलरेडी हमने करके भी रखा हुआ है। तो please support us in every situation. दोस्तों बस इतना ही मुझे कहना था आज के लिए, इतना ही। इस वीडियो को हम एंड करते हैं, उम्मीद करता हूं आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। जरूर से फीडबैक दीजिएगा, केमिस्ट्री मैं यहाँ पे खुद पढ़ा रहा हूँ तो जरूर से फीडबैक दीजिएगा कि हमें क्या इंप्रूवमेंट की जरूरत है या फिर कैसा लगा आपको, जरूर से कमेंट करना। वीडियो पसंद आया है, अच्छा लग रहा है तो प्लीज वीडियो को लाइक कर देना, शेयर करना अपने सभी दोस्तों को, यार आग की तरफ फैला दो कि राहुल सर आ चुके हैं खुद केमिस्ट्री के लिए पढ़ाने के लिए इलेवेंथ स्टैंडर्ड के लिए, तो प्लीज शेयर टू एवरीवन। और फर्स्ट टाइम चैनल पे आए हो तो फटाफट से हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को भी प्रेस कर देना ताकि वीडियोस की नोटिफिकेशन आप लोग को मिलती रहेगी। ठीक है फ्रेंड्स, तो जल्दी मिलेंगे फिर एक और न्यू वीडियो में, तब तक के लिए thank you and good bye.